हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। जैसे आपको पता है गणित के 500 गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको करवा रहे हैं और ये जो 500 गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम 2021 में 100% लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है। और जो भी बच्चे इस 500 गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, अच्छी तरीके से इसका प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो बोर्ड एग्जाम 2021 में उनसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ये हमारा गारंटी है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। और ये है वीडियो का पार्ट टू। अगर आप पार्ट वन नहीं देखे हैं तो कमेंट बॉक्स में लिंक है, वहां से आप लोग देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में 20 गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको करवाएंगे। और ये गेस ऑब्जेक्टिव प्रश्न का Class कब होता है तो रोज रात आठ बजे होता है, तो आठ बजे आप लोग हमसे जरूर जुड़िएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे भी दबा लीजिएगा ताकि जब भी Class हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला नंबर प्रश्न है कि टेन स्क्वायर साठ डिग्री का मान ज्ञात करें। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको टेन स्क्वायर साठ डिग्री का मान आपको क्या करना है, निकालना है। ये प्रश्न आपसे तभी बनेगा जब आपको यहाँ पे टेन साठ डिग्री का मान पता होगा। तो टेन साठ डिग्री का मान कितना होता है, रूट तीन होता है, तो यहाँ पे लिख देंगे रूट तीन और इसका स्क्वायर है तो यहाँ पे क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। अब स्क्वायर से रूट क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, तीन बचेगा। यानी यहाँ पे देखिए टेन स्क्वायर साठ डिग्री का मान कितना निकल गया, तीन निकल गया। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पे दो नंबर दो नंबर प्रश्न है कि दो संख्याएं ए और दस का मौसत दस है तथा लस चालीस हो तो ए का मान ज्ञात करिए। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे दो संख्या दिया है, यहाँ पे पहली संख्या ए है और दूसरी संख्या दस है, और बोल रहे हैं यहाँ पे कि इन दोनों संख्याओं का मौसत कितना है, यहाँ पे दस है और लस कितना है, चालीस है। तो इस ए का मान आपको क्या करना है, निकालना है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, यहाँ पे हम लिख देते हैं पहली संख्या गुणे क्या होता है, दूसरी संख्या बराबर क्या होता है, लस और गुणे क्या होता है यहाँ पे मौसम। ये होता है फार्मूला। अगर आपको पता नहीं है तो प्लीज आप लोग इसे लिख लीजिए और याद कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए पहली संख्या कितना है, ए है, तो यहाँ पे लिख देंगे ए, और दूसरी संख्या कितना है, दस है, तो यहाँ पे लिख देंगे दस, बराबर है तो बराबर। अब यहाँ पे आपको लसा लिखना है तो लसा कितना है, चालीस है, तो यहाँ पे लिख देंगे चालीस, और मौसा कितना है, दस है, तो यहाँ पे लिख देंगे दस। अब आपको ए का मान निकालना है तो यहाँ पे दस गुणा कर रहा है तो इधर आके क्या करेगा, भाग करेगा, तो इधर बच जाएगा ए और इधर हो जाएगा चालीस गुणे दस और बट्टा के नीचे ये आ जाएगा यहाँ पे दस, तो दस से दस क्या हो जाएगा, कट जाएगा। ए का मान कितना निकल जाएगा, यहाँ पे चालीस निकल जाएगा। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तीन नंबर।
तीन नंबर प्रश्न है कि कौन किसी घटना का प्रायिकता नहीं हो सकता, ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसमें से आपको बताना है कि कौन किसी घटना का प्रायिकता नहीं हो सकता है। तो किसी घटना का प्रायिकता जीरो से लेके एक तक होता है, एक से ज्यादा नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए एक से ज्यादा है तीन दशमलव पाँच, तो ये नहीं हो सकता, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और परसेंटेज में कहाँ तक होता है, तो सौ परसेंट तक होता है किसी घटना का प्रायिकता, ये आपको याद रखना है। और माइनस में किसी भी संख्या का यहाँ पे प्रायिकता नहीं होता है कि माइनस जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत प्रायिकता, ये ऐसा कभी नहीं होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि sine square theta plus cos square theta का मान निकाले, ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि sine square theta plus cos square theta का यहाँ पे आपको मान निकालना है। तो sine square theta plus cos square theta कितना होता है, एक होता है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस चार का शून्य ज्ञात करें। ऐसा भी प्रश्न बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस चार का शून्यक ज्ञात करें, तो इसका आपको क्या करना है, शून्यक निकालना है। एक्स स्क्वायर माइनस चार का शून्यक निकालना है, तो बराबर के उधर क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे। यहाँ पे आपको एक्स का मान निकालना है, तो यहाँ पे देखिए माइनस चार है, जब बराबर की इधर आएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस चार हो जाएगा, तो इधर बचेगा एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे माइनस चार है, बराबर के उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस चार हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए हमको एक्स का मान निकालना है, लेकिन यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो स्क्वायर को क्या करेंगे, बराबर के उधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा, तो इधर बचेगा हमारा x और उधर हो जाएगा रूट अंडर यहाँ पे चार हो जाएगा। जो रूट होता है ये क्या होता है, प्लस माइनस दोनों में होता है, यानी x का मान कितना हो जाएगा यहाँ पे प्लस माइनस, यहाँ पे देखिए रूट चार का वर्गमूल कितना होता है, दो होता है, यानी x का शून्य कितना निकलेगा, एक दो निकलेगा, और एक और एक क्या निकलेगा, माइनस में यहाँ पे दो निकलेगा, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि बिंदु P माइनस चार दो और यहाँ पे Q आठ छः को मिलाने वाली रेखा खंड के मध्य बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करें। यहाँ पे आपको मध्य बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है। यहाँ पे देखिए एक बिंदु यहाँ पे P है और एक बिंदु यहाँ पे क्या है, Q है, और बोल रहा है कि इन दो बिंदुओं को मिलाने वाली जो रेखा खंड है इसका मध्य बिंदु का आपको क्या करना है, निर्देशांक ज्ञात करना है। तो मध्य बिंदु का निर्देशांक निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, तो x one plus x two बट्टा क्या होता है दो कॉमा यहाँ पे होता है y one plus y two और बट्टा क्या होता है दो होता है। और एक ऐसा प्रश्न प्रत्येक साल पूछा जाता है, तो इसे आपको अच्छी तरीके से समझना है। यहाँ पे P का निर्देशांक कितना है, माइनस चार दो है, और यहाँ पे Q का निर्देशांक कितना है आठ, और यहाँ पे क्या है छह है। यहाँ पे देखिए जो पहला यहाँ पे निर्देशांक होता है इसमें क्या होता है, यहाँ पे देखिए ये होता है पहला वाला x1 और दूसरा वाला होता है y1, और दूसरे बिंदु में ये क्या होता है x2 और दूसरा वाला क्या होता है y2। बस इसमें आपको रखना है।
एक्स वन का मान कितना है, माइनस चार, तो यहाँ पे माइनस चार और प्लस एक्स टू का मान आठ है तो यहाँ पर रख दीजिए आठ और बट्टा के नीचे दो है तो दो लिख दीजिए। अब यहाँ पे देखिए वाई वन का मान कितना है, दो है तो यहाँ पर लिख दीजिए दो प्लस वाई टू का मान कितना है, छः है तो यहाँ पर लिख दीजिए छः और बट्टा के नीचे दो है तो दो। अब यहाँ पे देखिए आठ में से चार घट जाएगा तो कितना बचेगा, चार बट्टा दो और इसको जोड़ लीजिए दो और छः कितना हो जाएगा, यहाँ पे आठ और बट्टा क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, कटा दीजिए दो दूना यहाँ पे चार और दो चौका कितना हो जाएगा आठ, यानी दो कोमा चार क्या हो जाएगा, इसका मध्य बिंदु का निर्देशांक हो जाएगा, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय संख्या है। इसमें से आपको बताना है कि कौन एक अपरिमेय संख्या है। तो जिस भी संख्या में यहाँ पे रूट लगा रहता है तो वो क्या हो जाता है, अपरिमेय हो जाता है, या पाई लगा रहता है तो वो क्या हो जाता है, अपरिमेय हो जाता है। लेकिन यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय संख्या नहीं है। यहाँ पे आप लोग नहीं जोड़ लीजिए, इसमें आपको पता करना है कि कौन अपरिमेय संख्या नहीं है। तो यहाँ पे देखिए रूट दस, रूट दस का वर्गमूल नहीं निकलेगा, इसमें भी रूट लगा रह जाएगा। जब इसमें रूट रह जाएगा तो ये कौन सी संख्या हो जाएगी, अपरिमेय संख्या हो जाएगी। यहाँ पे क्या है, 242 है, तो यहाँ पे देखिए 242 का भी वर्गमूल नहीं निकलेगा। जब इसका वर्गमूल नहीं निकलेगा तो इसमें रूट रह जाएगा, जब इसमें रूट रह जाएगा तो ये भी क्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए रूट इक्कीस, यहाँ पे 21 का भी वर्गमूल नहीं निकल पाएगा, तो जब इसका वर्गमूल नहीं निकलेगा तो इसमें भी रूट लगा रह जाएगा, तो जब रूट लगा रह जाएगा तो ये भी अपरिमेय होगा। और यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन क्या है, रूट अंडर 121, तो यहाँ पे देखिए 121 का वर्गमूल कितना होता है, ग्यारह होता है। जब इसका वर्गमूल ग्यारह निकलेगा तो इसमें से रूट हट जाएगा, जब रूट हट जाएगा तो ये कौन सी संख्या होगा, ये परिमेय संख्या होगा। तो यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय संख्या नहीं है, तो डी वाला जो संख्या है ये अपरिमेय संख्या नहीं है, ये परिमेय संख्या है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए कॉस एक डिग्री इंटू कॉस दो डिग्री इंटू कॉस तीन डिग्री डॉट डॉट कॉस नब्बे डिग्री का यहाँ पे आपको क्या करना है, मान निकालना है। तो यहाँ पे देखिए कॉस एक डिग्री और यहाँ पे क्या है कॉस दो डिग्री, ये सभी क्या है यहाँ पे इंटू में है, गुणा में है। और यहाँ पे देखिए एक डिग्री दो डिग्री और यहाँ पे तीन डिग्री का तो मान पता नहीं है, लेकिन आपको किसका मान पता है, कॉस नब्बे डिग्री का मान पता है। कॉस नब्बे डिग्री का मान कितना होता है, जीरो होता है। और जीरो में जब इन सभी संख्याओं से गुणा किया जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो भी जीरो हो जाएगा, यानी यहाँ पे सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। कोस एक डिग्री इंटू कोस दो डिग्री इंटू कोस तीन डिग्री डॉट डॉट कोस नब्बे डिग्री, ये सभी क्या है आपस में गुणा है। और यहाँ पे कोस नब्बे डिग्री का मान कितना होता है, जीरो होता है। और जीरो में जब किसी भी संख्या से गुणा होता है वो तो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, यानी इसका मान कितना होगा, जीरो होगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे नौ नंबर।
नौ नंबर प्रश्न है कि एक रेखा जो वृत्त के किसी एक बाह्य बिंदु पर स्पर्श करती है तो वह रेखा कहलाती है। ए ऑप्शन है जीवा, बी ऑप्शन है स्पर्श रेखा, सी ऑप्शन है दोनों, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि यहाँ पे एक रेखा जो वृत्त के किसी बाह्य बिंदु, वृत्त के किसी बाह्य बिंदु पर स्पर्श करता है, यानी यहाँ पे ये स्पर्श करता है तो यह रेखा क्या कहलाएगा, तो स्पर्श रेखा कहलाएगा। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है, यदि tan थीटा बराबर तीन बटा चार हो तो साइन थीटा का मान ज्ञात करें। यहाँ पे क्या दिया है, तो यहाँ पे दिया है tan थीटा बराबर कितना दिया है तीन बटा चार, तो बोल रहा है यहाँ पे कि साइन थीटा का मान आपको क्या करना है, निकालना है कि साइन थीटा का मान क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए tan थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है लंब बटा क्या होता है, आधार होता है। तो यहाँ पे देखिए लंब कितना है तीन है और आधार कितना है यहाँ पे चार है। लेकिन साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है लंब और बटा क्या होता है यहाँ पे कर्ण होता है। तो लंब तो पता है कि तीन है, लेकिन कर्ण पता नहीं है कि कर्ण कितना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे कर्ण निकालेंगे, तो कर्ण कैसे निकलता है, तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होता है यहाँ पे लंब का स्क्वायर जोड़ क्या होता है यहाँ पे आधार का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे आपको कर्ण को निकालना है, तो कर्ण को आपको वैसे ही छोड़ना पड़ेगा। लंब कितना दिया है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तीन है, तो यहाँ पे लिख दीजिए तीन और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दीजिए। आधार कितना है चार है, तो यहाँ पे लिख दीजिए चार और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिए कर्ण स्क्वायर बराबर क्या हो गया तीन का स्क्वायर नौ और यहाँ पे देखिए चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह। अब इसे आप लोग को क्या करना है, जोड़ लेना है। तो यहाँ पे देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर सोलह और नौ कितना हो जाएगा यहाँ पे पच्चीस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए हमको कर्ण निकालना है, लेकिन यहाँ पे क्या है कर्ण का स्क्वायर है तो स्क्वायर को क्या करेंगे बराबर के उधर भेज देंगे, यानी यहाँ पे कर्ण बराबर क्या हो जाएगा अंडर रूट पच्चीस हो जाएगा और पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा यहाँ पे पांच होगा। बस यहाँ पे आपको रख देना है। साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है लंब बटा कर्ण होता है, तो लंब का मान कितना है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तीन है तो तीन, और कर्ण का मान कितना निकला है अभी निकला है पांच, तो यहाँ पे लिख देंगे पांच, यानी साइन थीटा का यहाँ पे मान कितना होगा तीन बट्टा पांच होगा, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाए हो जाएगा। एक ऐसा भी प्रश्न आपको बोर्ड एग्जाम 2021 में देखने को मिलेगा इसी के आधार पे। तो इस प्रश्नों को आप लोगों को क्या करना है काफी अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस चार का एक शून्य ज्ञात करें। जो यहाँ पे बहुपद दिया है कौन सा बहुपद है, तो ये एक द्विघात बहुपद है, और द्विघात बहुपद के कितने शून्यक निकलते हैं तो दो शून्यक निकलते हैं, यानी x का मान कितना निकलता है दो निकलता है। तो यहाँ पे देखिए x का मान इसमें दो निकलेगा, जब x का मान जब फिर इसी बहुपद में रखेंगे तो इसका मान कितना हो जाता है जीरो होता है। जो शून्यक होता है जो निकलता है उस शून्य को फिर इसी बहुपद में जब हम रखेंगे तो x का मान यहाँ पे पूरा ये बहुपद है ये कितना हो जाता है जीरो हो जाता है। यानी यहाँ पे देखिए x का मान आपको दिया है, बस इसमें आपको रख के चेक करा लेना है। अगर यहाँ पे चार रखेंगे x के जगह पे अगर इसका बहुपद का मान यहाँ पे जीरो हो जाएगा तो समझ लीजिए इसका शून्यक है, अगर नहीं होता है तो समझिए इसका ये शून्यक नहीं है। तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस चार, सबसे पहले एक्स के जगह पे क्या रखेंगे, यहाँ पे चार रखेंगे, तो यहाँ पे हो गया चार के स्क्वायर माइनस तीन और यहाँ पे देखिए तीन और गुणे यहाँ पे x के जगह पे चार रखेंगे और माइनस चार है तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस चार। तो यहाँ पे देखिए चार का स्क्वायर कितना होता है, सोलह हो जाता है और माइनस चार तिया कितना हो गया बारह और माइनस यहाँ पे चार है। अब यहाँ पे देखिए सोलह में से बारह निकलेगा तो कितना बचेगा, यहाँ पे चार बचेगा और माइनस यहाँ पे क्या बचा चार, चार में से चार गया जीरो, यानी इस बहुपद का मान कितना निकल गया यहाँ पे जीरो हो गया। तो ये क्या है चार इसका शून्यक है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे दो रख के चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आपका ए निकल गया, यहाँ पे ये इसका तो जीरो हो गया, तो आपको यहाँ से आगे बढ़ जाना है। यहाँ पे हम आपको समझाने के लिए यहाँ पे x का मान अब कितना रखेंगे, दो रखेंगे, तो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स और माइनस चार, एक्स के जगह पे दो रखेंगे तो दो यहाँ पे दो और इसका स्क्वायर कर देंगे, माइनस है तो माइनस तीन है तो तीन, फिर एक्स के जगह पे क्या रखेंगे, दो रखेंगे और माइनस यहाँ पे चार रखेंगे, तो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा यहाँ पे चार और माइनस यहाँ पे देखिए तीन दूना कितना हो जाएगा छह और माइनस यहाँ पे चार, चार में से छह निकलेगा कितना बचेगा यहाँ पे माइनस दो और माइनस चार कितना होता है माइनस छह। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जीरो नहीं आ रहा है, तो ये इसका शून्यक नहीं होगा, ये इसका शून्यक नहीं होगा, ये इसका शून्यक नहीं होगा, लेकिन चार इसका एक शून्यक होगा, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। क्यों शून्यक होगा, क्योंकि जब इसमें x के जगह पे चार रखेंगे तो इस बहुपद का मान कितना आ जाएगा यहाँ पे जीरो आ जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि यदि समीकरण के एक्स माइनस पांच वाई बराबर दो और छह एक्स प्लस दो वाई बराबर सात का कोई हल ना हो तो के का मान ज्ञात करें। यहाँ पे बोल रहा है कि दो समीकरण दिया है, ये पहला समीकरण है और ये क्या है दूसरा समीकरण है। इन दो समीकरणों का बोल रहा है कोई हल ना हो तो इस के का मान आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। तो जब किसी भी समीकरण का कोई हल नहीं होता है तो वो कैसा होता है, तो वो होता है ए वन बटा ए टू बराबर यहाँ पे बराबर बी वन बटा क्या होता है यहाँ पे बी टू होता है और बराबर नहीं क्या होता है यहाँ पे सी वन बटा क्या होता है सी टू। बस यहाँ पे आपको ए वन का मान रखना है और यहाँ पे ए टू का मान रखना है और यहाँ पे बी वन का मान रखना है, यहाँ पे बी टू का मान रखना है और यहाँ पे सी वन का मान रखना है, यहाँ पे सी टू का मान रखना है। तो ये पहला समीकरण है, तो ये पहला वाला जो एक्स में गुणा करेगा वो ए वन होगा और जो वाई में गुणा करेगा वो बी वन होगा और जिसमें एक्स वाई कुछ भी नहीं होगा वो सी वन होगा। और ये जो दूसरा समीकरण है इसमें जो एक्स में गुणा करेगा वो ए टू होगा और जो वाई में गुणा करेगा वो बी टू होगा और जिसमें एक्स वाई कुछ भी नहीं होगा वो क्या होगा सी टू होगा। यानी ए वन का मान कितना है यहाँ पे देख सकते हैं, एक्स में क्या गुणा कर रहा है के गुणा कर रहा है, यानी के ए वन का मान और यहाँ पे ए टू का मान क्या है, छह, तो यहाँ पे लिख देंगे छह बराबर। यहाँ पे देखिए बी वन का मान कितना है, माइन यहाँ पे माइनस पांच है, आप लोग देख सकते हैं, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस पांच और बी टू का मान कितना है, दो है, तो यहाँ पे लिख देंगे दो और बराबर नहीं सी वन, सी वन का मान यहाँ पे दो है और बट्टा यहाँ पे देखिए सी टू का मान सात है। तो ये तो दोनों आपस में बराबर नहीं है, लेकिन यहाँ पे सभी बराबर में मान दे रहा है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे बराबर वाला ही लेना है। तो यहाँ पे देखिए के बटा छह बराबर यहाँ पे क्या कर देंगे, माइनस पांच बटा दो क्या करेंगे, ले लेंगे। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, तिरछा तिरछी गुणा कराना है, तो के में दो से गुणा होगा तो दो के और बराबर यहाँ पे देखिए छह पचे कितना हो जाएगा, यहाँ पे माइनस तीस हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको के का मान निकालना है, तो यहाँ पे देखिए दो इधर गुणा कर रहा है तो इधर आके भाग करेगा, यानी के बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे माइनस तीस और बट्टा क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। दो से ये तीस कितना बार में कटेगा, पंद्रह बार में कटेगा, यानी के का मान कितना निकलेगा, यहाँ पे माइनस पंद्रह निकलेगा, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि बिंदु माइनस छः आठ की दूरी मूल बिंदु से ज्ञात करें। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और एक ऐसा प्रश्न आपको बोर्ड एग्जाम 2021 में इसी प्रश्न के आधार पर देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे देखिए जो ये बिंदु दिया है इसका दूरी मूल बिंदु से निकालना है, तो मूल बिंदु से दूरी का सूत्र क्या होता है, तो ये होता है under root x square plus क्या होता है वाई स्क्वायर। तो ये बिंदु है, इसमें पहला वाला मान एक्स का होता है और दूसरा वाला मान यहाँ पे वाई का होता है। बस इसमें आपको रख देना है, एक्स के जगह पे यहाँ पे माइनस छह रख देना है और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देना है, प्लस है तो प्लस, वाई का मान कितना है आठ है तो यहाँ पर रख देना है आपको आठ और इसका स्क्वायर है तो क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है। अब यहाँ पे देखिए माइनस छह का जब स्क्वायर करेंगे तो माइनस छह का स्क्वायर यानी माइनस छह दो बार गुणा, तो यहाँ पे देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस छह छह के कितना हो जाएगा यहाँ पे छत्तीस, तो यहाँ पे लिख देंगे छत्तीस, प्लस है तो यहाँ पे प्लस देंगे और आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा यहाँ पे चौसठ, छत्तीस और चौसठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे सौ हो जाएगा और सौ का वर्गमूल कितना होता है यहाँ पे दस होता है, यानी मूल बिंदु से यहाँ पे दूरी कितना निकल जाएगा यहाँ पे दस निकलेगा, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि बिंदु तीन और माइनस चार में कोटि का मान ज्ञात करें। यहाँ पे आपको कोटि का मान निकालना है, तो यहाँ पे आपको कुछ समझना पड़ेगा। ये है y अक्ष और ये क्या है x अक्ष। X अक्ष को क्या कहते हैं, भुज कहते हैं, और y अक्ष को क्या कहते हैं, कोटि कहते हैं। यानी जो y का मान होता है वो कोटि कहलाता है और जो x का मान होता है वो भुज कहलाता है। तो ये एक बिंदु है, तो इसका पहला क्या होता है, x का मान होता है और जो दूसरा मान होता है ये y का मान होता है। यानी x को क्या कहते हैं, भुज, यानी x का जो मान होता है उसे भुज कहते हैं। तो यहाँ पे भुज कितना है, तीन है, और y वाले को क्या कहते हैं, कोटि कहते हैं, यानी y का जो मान होता है उसे कोटि कहते हैं। तो यहाँ पे y का मान कितना है, यहाँ पे माइनस चार है, यानी कोटि का मान कितना है, यहाँ पे माइनस चार है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगर इसी प्रश्न में पूछता कि भुज का मान कितना होगा तो भुज का मान तीन होगा। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस छह के शून्य अल्फा प्लस बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान ज्ञात करें। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस छह के शून्य अल्फा प्लस बीटा हो तो यहाँ पे देखिए अल्फा और बीटा हो, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे गलती हो गया, यहाँ पे लिख देंगे अल्फा और बीटा हो, अल्फा और बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। तो अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, ये होता है शून्यकों का गुणनफल, और शून्यकों का गुणनफल ये क्या होता है, ये होता है सी बट्टा ए होता है। तो यहाँ पे बस आपको सी का मान रखना है और यहाँ पे ए का मान रखना है। जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है और जो केवल एक्स में गुणा करता है वो बी होता है, और जिसमें एक्स वाई कुछ भी नहीं होता है वो क्या होता है, यहाँ पे सी होता है। तो यहाँ पे देखिए एक्स का मान क्या है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर में कुछ भी नहीं गुणा कर रहा है, जहाँ पे कुछ भी नहीं करता है वहां पे एक होता है। अब यहाँ पे देखिए बी का मान क्या है, एक्स में क्या गुणा कर रहा है, माइनस दो, यानी बी का मान यहाँ पे माइनस दो हो गया। और यहाँ पे देखिए सी का मान कितना है, यहाँ पे माइनस छह। तो अब बस आपको यहाँ पे रखना है सी का मान यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं माइनस छह है तो माइनस छह, और ए का मान कितना है, एक है, तो यहाँ पे लिख देंगे एक। माइनस छह बट्टा एक क्या होता है, ये माइनस छह होता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। इसी प्रश्न में पूछ लेता है कि बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस छह के शून्य अल्फा और बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात करें। ये ना देके ये दे देता है, बोलता है कि अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात करें, तो अल्फा प्लस बीटा का यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है यहाँ पे माइनस बी बटा ए होता है। तो बस यहाँ पे आपको b का मान रखना है, a का मान रखना है, लेकिन यहाँ पे पहले से माइनस है तो यहाँ पे माइनस लगा दीजिए, और b का मान क्या है, ये भी माइनस में है तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस दो और बट्टा a का मान कितना है, एक है। अब यहाँ पे देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस दो और बट्टा के नीचे एक, तो यहाँ पे देखिए दो बट्टा एक बराबर क्या होता है, दो होता है, यानी यहाँ पे दो क्या हो जाता है, बिल्कुल सही हो जाता है। लेकिन यहाँ पे अल्फा इंटू बीटा का हमसे मान पूछा है तो अल्फा इंटू बीटा का मान क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस छह हो जाएगा, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किसका दशमलव प्रसार शांत होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि किसका दशमलव प्रसार शांत होता है। तो शांत किसका होता है, तो जब भी किसी भिन्न का हर लेते हैं और हर का यहाँ पे क्या करते हैं, अभाज्य गुणनखंड करते हैं, और अभाज्य गुणनखंड में केवल दो आता है या केवल यहाँ पे पांच आता है, या यहाँ पे देखिए या केवल पांच आता है या केवल दो और पांच का यहाँ पे गुणनफल आता है, तो वही क्या होता है, शांत होता है। और दो और पांच के सिवा कोई अन्य संख्या आ जाए तो वो क्या होता है, अशांत होता है। तो यहाँ पे पहले वाला का यहाँ पे चेक कर लेंगे, इसका हर कितना है, आठ है, तो यहाँ पे देखिए आठ का यहाँ पे अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो ये कितना कटेगा ये चार बार में, फिर ये दो से चार दो बार में कटेगा, तो इसका अभाज्य गुणनखंड कितना आ रहा है, केवल दो दो आ रहा है। तो यहाँ पे ये क्या होगा, शांत होगा, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। जब बी वाला ऑप्शन हम चेक करेंगे तो यहाँ पे इसका, यहाँ पे हर क्या है, तो पंद्रह है, पंद्रह का जब हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे तीन पचे पंद्रह, तो इसमें पांच तो आ रहा है, लेकिन साथ में क्या आ रहा है, यहाँ पे तीन आ रहा है, तो इसीलिए ये क्या होगा, ये अशांत होगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सत्रह नंबर। सत्रह नंबर भी प्रश्न देख लीजिए, काफी महत्वपूर्ण है कि निम्न में से कौन अभाज्य संख्या है। इसमें से आपको बताना है कि कौन अभाज्य संख्या है। तो अभाज्य संख्या किसे कहते हैं, जो एक और खुद के सिवा किसी अन्य संख्या से नहीं कटता है वही क्या होता है, अभाज्य संख्या होता है। तो यहाँ पे देखिए अट्ठाईस एक से तो कटेगा और खुद अट्ठाईस से भी कटेगा, साथ में ये दो से भी कट जाएगा, चार से भी कट जाएगा, सात से भी कट जाएगा, तो ये कौन सी संख्या होगा, ये भाज्य संख्या होगा। यहाँ पे देखिए उनहत्तर, ये एक से कटेगा और खुद उनहत्तर से कटेगा ही कटेगा, साथ में ये तीन से भी कट जाएगा, ये और किसी संख्या से भी कट सकता है, और यहाँ पे देखिए इक्कीस से भी ये कट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये ये भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे भाज्य संख्या हो जाएगा। और इकहत्तर को यहाँ पे देख लीजिए ये एक से कटेगा नहीं तो इकहत्तर से कटेगा, ये अन्य किसी संख्या से नहीं कटेगा, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे अभाज्य संख्या हो जाएगा, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न देख लीजिए यहाँ पे कि सेक ए किसके बराबर है। यहाँ पे आपको बताना है कि सेक ए किसके बराबर है। तो सेक ए किसके बराबर होता है, तो एक बटा कॉस ए के बराबर होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए साइन ए किसके बराबर होता है, तो एक बटा कॉसेक ए के बराबर होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। और टेन ए किसके बराबर होता है, तो एक बटा कोट ए के बराबर होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। ये सभी फॉर्मूला होता है जिसे आपको याद करना पड़ता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे उन्नीस नंबर, उन्नीस नंबर प्रश्न है कि साइन थीटा बराबर कोस थीटा, तो दो थीटा किसके बराबर होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि साइन थीटा बराबर क्या है, कोस थीटा, तो साइन थीटा और कोस थीटा कितने डिग्री पे बराबर होता है, तो ये 45 डिग्री पे दोनों क्या होता है, आपस में बराबर होता है, एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो, यानी यहाँ पे थीटा का मान कितना निकल गया, 45 डिग्री निकल गया। तो यहाँ पे आपको दो थीटा का मान निकालना है, तो यहाँ पे लिख देंगे दो, और थीटा के जगह पे कितना लिखेंगे, यहाँ पे 45 डिग्री लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए थीटा का मान 45 डिग्री निकला है, 45 दूनी कितना हो जाएगा यहाँ पे 90 डिग्री, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि नौ सेक स्क्वायर ए माइनस नौ टेन ए स्क्वायर ए किसके बराबर है। यहाँ पे क्या प्रश्न दिया है कि नौ सेक स्क्वायर ए माइनस नौ टेन स्क्वायर ए, ये बोल रहा है कि ये किसके बराबर है। तो यहाँ पे देखिए दोनों में नौ नौ है, तो यहाँ पे नौ को आपको क्या करना है, कॉमन ले लेना है, यानी बाहर निकाल लेना है। तो यहाँ पे देखिए सेक स्क्वायर ए और माइनस क्या हो जाएगा, यहाँ पे टेन स्क्वायर ए, और सेक स्क्वायर ए और माइनस टेन स्क्वायर ए ये कितना होता है, तो ये होता है एक, तो यहाँ पे लिख देंगे एक। अब यहाँ पे देखिए ये क्या होगा, नौ और ब्रैकेट टूटेगा तो किसका चिन्ह आएगा, गुणा का, और यहाँ पे हो जाएगा एक, नौ में एक से गुणा होगा तो ये कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये बीस प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं यहाँ पे होमवर्क प्रश्न। होमवर्क प्रश्न यहाँ पे देखिए टेन ए किसके बराबर होता है, यहाँ पे आपको बताना है कि टेन ए किसके बराबर होता है, तो कॉट 90 डिग्री माइनस ए के यहाँ पे बता, यहाँ पे बराबर होता है। यहाँ पे देखिए सेक, यहाँ पे देखिए बी ऑप्शन है यहाँ पे कि सेक 90 डिग्री माइनस थीटा, और यहाँ पे सी ऑप्शन है कोसेक 90 डिग्री माइनस थीटा, और यहाँ पे देखिए क्या दिया है यहाँ पे कि कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा। यहाँ पे आपको बताना है कि टेन थीटा किसके बराबर होता है, तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें क्या कर दीजिएगा, कॉमेंट कर दीजिएगा। और वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। Thank you for watching, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.